केंद्रीय मंत्री डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे ने आज नोएडा के सेक्टर सोलह ए स्थित ग्रीन बेल्ट में स्मॉग टावर का शुभारंभ किया है। आप देख सकते हैं ये वही स्मॉग टावर है जिसे आज केंद्रीय मंत्री ने अपने कर कमलों द्वारा स्टार्ट किया है और अब से नोएडा वासियों को शुद्ध हवा मिलेगी, क्योंकि ये स्मॉग टावर करीब एक वर्ग किलोमीटर तक की दूषित हवा को शुद्ध करेगा और उसके बाद आम जनता को शुद्ध हवा देगा। ये टावर नोएडा और दिल्ली की सीमा के पास लगाया गया है ताकि अगर दिल्ली से प्रदूषण नोएडा की तरफ बढ़ता है तो उसको भी रोकने की कोशिश ये टावर करे। आपको बता दें इस टावर को बनाने में करीब सैंतीस लाख रुपए खर्च हुए हैं और इस टावर को नोएडा प्राधिकरण ने Bharat heavy electrical limited company के साथ तैयार किया है और ये एक ट्रायल के तौर पर टावर लगाया गया है। अगर इससे आम जनता को दूषित हवा से राहत मिलती है तो ऐसे कई टावर नोएडा, गाजियाबाद के इलाकों में लगाए जाएंगे ताकि उत्तर प्रदेश की जनता को शुद्ध हवा मिल सके। आपको बता दें ये जो टावर है वो करीब अस्सी हजार घन मीटर प्रति घंटा की क्षमता का है। इसकी ऊंचाई लगभग बीस मीटर है। अगर हम व्यास की बात करें तो चार पॉइंट पाँच मीटर है। अगर इसके फिल्ट्रेशन की बात करें तो पी एम टू पॉइंट पाँच तक का है। तो यानी कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि ये जो टावर है ये नोएडा वासियों के लिए किसी संजीवनी से कम नहीं है, क्योंकि आने वाले वक्त में नोएडा वासियों को दूषित हवा से निजात ही नहीं मिलेगी, बल्कि वर्षों से दूषित हवा झेल रहे नोएडा वासियों को अब राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। नोएडा से वीडियो जर्नलिस्ट कपिल सोलंकी के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।